Hello guys, welcome to the smallcase weekly roundup, जहाँ पे हम लोग डिस्कस करते हैं लास्ट वीक का बेस्ट एंड वो smallcases के बारे में और कौन कौन से smallcase कैसा रिटर्न्स दिया है बेस्ड ऑन लास्ट वीक। तो मैं डेटा लिया हूँ यहाँ पे सेवन सितंबर नाइन से सितंबर थर्टीन तक। तो डिस्कस करने से पहले देख लेंगे कि वन मंथ, सिक्स मंथ्स और वन ईयर का रिटर्न्स में कौन कौन सा अपडेट हुआ है। तो वन मंथ का रिटर्न्स है, ये गोल्डन अपॉर्चुनिटी टॉप में आ रहा है, ये कि गोल्ड गोल्ड basket है, बेसिकली गोल्ड रिलेटेड स्टॉक्स में लगाता है पैसा, तो ये अभी टॉप में आ रहा है। Listed venture capital is second, elystar microcap alpha is third. तो elystar microcap alpha, listed venture capital और अल्फा प्राइम ये तो लगातार दो तीन हफ्ते से मेंटेन कर रहा है अपना टॉप पोजीशन यहाँ पर। नीचे चलता है value investing, balanced alpha momentum fusion जो कि नया लॉन्च हुआ है, ये भी आ चुका है यहाँ पर। एम ए वैल्यू basket भी मेंटेन कर रहा है इसका पोजीशन। मोमेंटम ट्रेंड मास्टर्स है, एलिस्टर का दोनों smallcase है यहाँ पर है, लिस्टर यही small cap alpha, intrinsic value cash game भी यहाँ पर है। और नीचे चलते हैं और कुछ नहीं है। नेक्स्ट बात करते हैं हम लोग सिक्स मंथ्स का। Quantus defence is the top position right now. तो elystar microcap alpha पहले था सिक्स मंथ्स पे, अभी दोनों का लगभग टक्कर का चल रहा है, seventy five point nine seven, seventy five point five four. Circuit breaker seventy one, H two well builder seventy one, Lister का दो सेकंड smallcase भी आ चुका है सिक्सटी फोर यहाँ पर। G I mid cap fifty eight, M A value के fifty seven. Smartvalues defence काफ़ी दिन तक टॉप पोजीशन पे मेंटेन कर रहा था, लेकिन ऑब्वियसली defense का अभी नेगेटिव चल रहा है पूरा, पूरा सेक्टर, इसलिए नीचे आ रहा है काफ़ी। ग्रीन एनर्जी फिफ्टी सेवन है और एच टू मल्टी कैप है and M A conveying drive basket और लिस्टेड वेंचर कैपिटल यहाँ पर भी शो कर रहा है। लास्ट में बात कर लेते हैं वन ईयर का, टॉप पोजीशन पे super multipliers one sixty six, तो काफ़ी डिफरेंस है फर्स्ट और सेकंड पोजीशन में। सेकंड है H two well builders, third है elystar A I micro cap alpha. तो ये दोनों पहला चार में से पहला तीन में से दोनों मेरे पास है, super multipliers और elystar A I micro cap alpha. G I mid cap भी यहाँ पर one seventeen, smartvalues defence तो आहिस्ता आहिस्ता नीचे ही आ रहा है, ये वन हंड्रेड फिफ्टीन है। Omni Bharat defence hundred fourteen, G V S smart engineering है, ओमनी बुलेट ट्रेन है। नीचे चलता है और एक टैब देख लेंगे, railways and defence, Quantus defence है, Omni future mobility, H two multi cap है, राइट इंडिया मैन्युफैक्चरिंग है और ओमनी पावर इलेक्ट्रीफाइंग इंडिया है। अभी देख लें कुछ कुछ रीबैलेंसिंग हुआ है लास्ट वीक, तो B M small cap, focus small cap का रीबैलेंसिंग हुआ है। अभी फिफ्टीन स्टॉक्स है इनके पास, एक स्टॉक खरीदा गया, एक स्टॉक को निकाला गया। नीड बेसिस पे रीबैलेंसिंग होता है। थर्टी टू परसेंट मिड का, sixty eight percent small cap, financial ratio twenty seven is looking good. Omni power इसका भी रीबैलेंसिंग हुआ था लास्ट वीक, तो एक स्टॉक को खरीदा गया था, दो स्टॉक को निकाला गया था यहाँ से। दस स्टॉक है टोटल अभी, नीड बेसिस पे रीबैलेंसिंग होता है इसका। फोर्टी थर्टी थर्टी, तो इसका रेशियोज जो है ठीक ठाक है। फाइनेंशियल रेशियोज में fifty, only fifteen P ratio, that is very good. Omni का मैक्सिमम smallcase में देखा हूँ कि पी रेशियो काफ़ी कम किया है आफ्टर the rebalancing.
<clears throat> तो नेक्स्ट है अल्फा ब्लेंड, इसका देखिए दस स्टॉक्स है अभी फिलहाल, तो ये वीकली रिबैलेंसिंग होता है, तो प्लस टू माइनस वन, तो दो को खरीदा गया एक को बेचा गया, जीरो पॉइंट फाइव फोर का प्रॉफिट बुकिंग हुआ है यहाँ पर। तो ये वीकली रिबैलेंसिंग होता है, तो यही एक ही चक्कर है इसका, दिक्कत वाली चीज़ है। लार्ज कैप में है टेन परसेंट और स्मॉल कैप में है नाइन्टी परसेंट। फाइनेंशियल रेशियो देखिए ट्वेंटी फाइव परसेंट है इसका P ratio, that is fine. GI का काफ़ी smallcase का रीबैलेंसिंग हुआ है लास्ट वीक भी। GI MultiCap देखिए दस स्टॉक का भी, भी है, uh, चार स्टॉक को निकाला गया, चार स्टॉक को खरीदा गया, तो लगातार ये दो बारी से अपना लॉस बुकिंग कर रहा है यहाँ पर। लास्ट वीक भी seven point seven percent loss booking किया था, इस हफ्ता भी six point seven percent loss booking किया है। लास्ट वीक नहीं, लास्ट मंथ का बोल रहा हूँ मैं। और twenty percent, fifty percent, thirty percent financial ratio बहुत ज़्यादा है, eighty nine percent. Quantis India mobility weekly rebalancing होता है, नाइन स्टॉक्स है इसमें, रीबैलेंसिंग टाइमलाइन देख लेंगे। तो दो स्टॉक को खरीदा गया, तीन स्टॉक को बेचा गया है। यहाँ पर भी दो टाइम से लॉस बुकिंग हो रहा है यहाँ पर। फाइनेंशियल रेशियो ट्वेंटी थ्री परसेंट है, दैट इज फाइन. ये क्वांटिस इंडिया मोबिलिटी बहुत दिन से नेगेटिव जा रहा है, मेरे वॉच लिस्ट में भी है। GI SmallCap का भी रीबैलेंसिंग हुआ है, चार स्टॉक और चार स्टॉक, इसका भी काफ़ी ज़्यादा लॉस बुकिंग चल रहा है यहाँ पर। ट्वेंटी परसेंट है और मिड कैप और एट्टी परसेंट है small cap. Financial ratio fifty six, इसका भी हाई है। GI Flexicap भी अच्छा कर रहा है recently, two stock two stock और तीन बारी से लगातार तीन, और इस, इसके बाद में तो मैं देख ही पाऊंगा, तो लगातार तीन बारी से इसका नेगेटिव लॉस बुकिंग चल रहा है। तो टेन परसेंट लार्ज कैप और मिड कैप में सबसे ज़्यादा पैसा लगा हुआ है, फोर्टी फाइव परसेंट इसका पी रेशियो है। एंड लास्ट में बात करते हैं high momentum high growth stocks, view timeline में देखता है, इसका भी दो बारी से लॉस बुकिंग चल रहा है, एक स्टॉक को खरीदा गया, कोई को बेचा नहीं गया। तो पहले ट्वेल्व था, अभी थर्टीन होकर रखा है, फाइव फाइव तो डेट में पाँच परसेंट लगा हुआ है। मिड कैप में ट्वेंटी, स्मॉल कैप में सेवेंटी, फाइनेंशियल रेशियो से forty three percent a bit high. तो ये था इस हफ्ता का रीबैलेंसिंग। अभी बात कर लेंगे हम लोग आ, कैसा परफॉर्मेंस किया है, तो देख सकते हैं सबसे वर्स्ट शीट में है जो रेड में दिखाता हूँ मैं यहाँ पर, विनियोग इंडिया वैल्यू और वैल्यू डील्स तो नेगेटिव में एंड किया है। तो ये हफ्ता काफ़ी अच्छा था मार्केट के लिए, फिर भी ये दोनों smallcase नेगेटिव में एंड किया है। तो वैल्यू डील्स तो एकदम ही रिकमेंडेड नहीं है अभी फिलहाल तो मेरे तरफ से, क्योंकि बहुत दिनों से नेगेटिव जा रहा है और इनका smallcase भी अभी बंद किया हुआ है फ्रॉम द मैनेजर। तो यहाँ पे सिक्स मंथ्स का फीस है और ये बेंचमार्क, इसका जो रिलेटेड बेंचमार्क है उसको भी मैं ऐड किया हूँ कॉलम, और कितना स्टॉक्स है, टोटल नंबर ऑफ स्टॉक्स ट्वेंटी है, इसका नाइन है, पी रेशियो सेवनटीन है, इसका टेन है और रीबैलेंसिंग है क्वार्टरली क्वार्टरली। तो मैं ये सबसे, ये सब मैं अभी बात नहीं करूंगा, ये ल-, ये सब आप, आप लोगों के लिए है बेसिकली, आप लोग चाहते हैं तो देख सकते हैं। ये एक फीचर जो कि रहना चाहिए था smallcase के वेबसाइट में, जो कि है नहीं हम लोग के एज ए फिल्टर, ये सब हम लोग को मिलना चाहिए था, but these are not in the included in the smallcase website. तो मैंने खुद से इसको रिसर्च करके डेटा वगैरह कलेक्ट करके यहाँ पर मैं ऐड किया हूँ अपने एक्सेल शीट में, ताकि मुझे आसानी रहे कि कौन-कौन सा smallcase कितना पी रेशियो है, कितना स्टॉक्स है, कि कैसा रीबैलेंसिंग हो, होता है, तो directly at, at a one screenshot मुझे मिल सके। तो इसीलिए मैं ये स्क्रीन, ये वाला एक्सेल बनाया हूँ एंड आप लोगों के साथ शेयर कर रहा हूँ मैं। तो और फीस है इसका ये four three thousand five ninety nine और four thousand nine ninety nine. अभी लेगार्ड्स में चलते हैं। लेगार्ड्स में जो है जीरो टू टू परसेंट इनका है, जो जीरो से टू परसेंट राइज हुआ है। तो ओमनी मिड कैप यहाँ पे आता है वन पॉइंट, सो यहाँ से यहाँ तक है वन पॉइंट नाइन परसेंट है। तो Omni mid cap innovating growth leaders high quality right price mid cap and small cap portfolio from Nivesh है, जो कि काफ़ी पॉपुलर smallcase है। bm vision 2030 भी 1.9% इंक्रीज किया है, बसंत महेश्वरी जी का smallcase है ये। Value momentum is also performing fine, growth and momentum जो कि फ्री smallcase है ये, यहाँ पर लिखा हूँ फ्री। और ये वाला सिक्स मंथ्स का फीस है और थ्री मंथ्स थ्री मंथ्स जहाँ पे लिखा हूँ, या फिर वन ईयर वन ईयर भी आप लोगों को दिख जाएगा कोई कोई smallcase में, वहाँ पर और कोई ऑप्शन नहीं है, सिक्स मंथ्स का ऑप्शन नहीं देता है मैनेजर्स, तो यहाँ पर थ्री मंथ्स का फीस है ये सब। और यहाँ पर देखिए जी डी जी डी आर जो नया लॉन्च किया है, जी डी आर और फार्मा दोनों from the green portfolio same he percentage पे राइज किया 1.9, craving alpha pharma 1.8। और defense का तीनों दो तीन defense भी सेम टाइप ही परफॉर्मेंस किया है 1.1, 1.1 और 1.0। और railways and defence 1.0 है। क्वांटस इंडिया मोबिलिटी जो अभी बात कर रहा था मैं 1.0 है। ओमनी इलेक्ट्रीफाइंग इंडिया 1.0, जीवीएसआर भी 1% से राइज किया है। H two multi cap strategy, techno funda portfolio, realty tracker जो कि फ्री smallcase है 1.0। पीएसयू बैंक्स का छोड़ दीजिए। trends trilogy काफ़ी ज़्यादा पी रेशियो है इसका, रिसेंटली अच्छा परफॉर्मेंस भी कर रहा था, लेकिन लास्ट दो तीन दिन से नेगेटिव आया है ये, तो वन परसेंट से राइज हुआ है ये। Intrinsic value, core portfolio, ancillary ये सभी वन परसेंट का है। एच टू MultiCap भी वन है। H two well builder zero point nine percent rise हुआ है। एम ई वैल्यू basket है zero point nine, right momentum, G I next next fifty, M E conveying basket तो काफ़ी अच्छा एक परफॉर्मेंस करते हुए आ रहा था एम ई कन्वीइंग बास्केट, पता नहीं लास्ट दो तीन हफ्ते से इसका अच्छा रिटर्न्स नहीं आ रहे उतना as expected. Winning India, chameleon, Omni future mobile, green energy भी मैं सोच रहा था कि अच्छा परफॉर्मेंस करेगा, लेकिन टोटल वीक में जीरो परसेंट ही है इसका, कुछ ज़्यादा इधर उधर हुआ नहीं है। N N F ten, lotus D value में super momentum भी बहुत दो दो हफ्ते पहले तक काफ़ी अच्छा परफॉर्मेंस कर रहा था, लास्ट वीक का अच्छा परफॉर्मेंस नहीं रहा, जीरो परसेंट। नेक्स्ट बात करते हैं मिडिल का, तो पहला नंबर पे है super multipliers, तो टू पॉइंट नाइन परसेंट पे राइज हुआ, जो काफ़ी बेहतरीन है। BM focus small cap भी टू पॉइंट नाइन परसेंट राइज हुआ है। Wright titan जो कि लार्ज कैप smallcase है two point nine. Naked trader free smallcase है, देखिए टू पॉइंट नाइन परसेंट पे परफॉर्म किया, जो कि बेहतरीन है। Naked trader is one of the best. Teji Mandi flagship भी काफी अच्छा परफॉर्मेंस किया है। ओमनी कैपिटल है ना, प्लस ओमनी फ्लेक्सी के सुपर स्टॉक्स भी ठीक था। ओमनी का maximum stocks maximum smallcase में देख रहा हूँ कि रीबैलेंसिंग हुआ है सभी का, तो रीबैलेंसिंग के बाद काफी अच्छा परफॉर्मेंस इनका रिबाउंड करके आया है। हाई मोमेंटम हाई ग्रोथ भी अच्छा smallcase है। लास्ट वीक एक दिन का top performer of the day भी था ये, टू पॉइंट नाइन परसेंट पे आके रुका है ये।
G I mid cap two point nine percent, stock star मेरा खुद के पास है 2.8% राइज हुआ है ये, उतना बोलबाला था नहीं स्टॉक स्टार का ऑनेस्टली बोलूँ तो लास्ट वीक, लेकिन फिर भी 2.8% पे एंड हुआ है। Momentum trend masters from Golfi, alpha prime from right research 2.6%। Listed venture capital जो मैंने दिखाया था अभी कि सिक्स मंथ्स और वन मंथ के लिस्ट में आ रहा था तो 2.5% है ये। G I multi cap, multi cap 2.1, smart values infra है 2.1, क्वांटस defence 2.1 है, circuit breakers 2.1 पे एंड किया है। गुल्लक गियर यहाँ से स्टार्ट हो रहा है 2% का list. Gullak gear, Omni Bharat, Amritkal, Omni bullet train, value migration, bullish in technicals, quiver, GVSR, right small caps और अल्फा ब्लेंड। अल्फा ब्लेंड मैं एक्सपेक्ट कर रहा था और भी ज़्यादा राइज हुआ होगा, लेकिन नहीं, 2.0% ही राइज हुआ है। लास्ट में नेक्स्ट बात कर लेते हैं, ये थ्री टू फाइव परसेंट वाला राइज दिया है तो काफ़ी बेहतरीन राइज हुआ है इसका। Elystar AI small cap alpha सबसे ज़्यादा राइज हुआ है ये फोर पॉइंट सिक्स परसेंट, वहीं पर माइक्रो कैप का अल्फा से ज़्यादा राइज हुआ है small cap alpha. Micro cap alpha three point five percent ही राइज था। माइक्रो कैप का दिक्कत था कि लास्ट दो, लास्ट वीक का दो दिन काफ़ी नेगेटिव गया था क्योंकि माइक्रो कैप स्टॉक्स ज़्यादा वोलेटाइल रहता है कंपेयर टू स्मॉल कैप्स, तो बहुत ज़्यादा गिरे थे, इसीलिए 3.5% पे आके रुका। But still it is very good performance के वन वीक में 3.5% का रिटर्न दिया है। Alpha momentum fusion जो कि रिसेंटली लॉन्च हुआ था, काफ़ी अच्छा परफॉर्मेंस किया है, 4.6%। C W infra 4%, G I small cap sprinter जो कि जी आई का जो स्मॉल कैप का दोनों ही, ओमनी स्मॉल कैप और जी आई स्मॉल कैप दोनों ही अच्छा परफॉर्मेंस किया है लास्ट वीक 4%। तेजी मंडी मल्टीप्लायर ये भी स्मॉल कैप smallcase ही है 3.9%। यहाँ पर आप लोग बेंचमार्क देख पाएंगे डायरेक्टली। तो सारे स्मॉल कैप्स है except the flex GI flexi cap. तो flexi cap GI flexi cap मैं बहुत दिन बाद देख रहा हूँ कि यहाँ पर आ रहा है, हमेशा नेगेटिव में रहता है तो रेड या फिर लाइट ऑरेंज शीट में रहता है ये, बट आज ग्रीन शीट में एंड कर रहा है। इंट्रिंसिक वैल्यू कैश किंग भी थ्री, थ्री पॉइंट सेवन परसेंट पे राइज हुआ है। और लास्ट में बात करते हैं बेस्ट का, यहाँ पे देख रहे हैं बेस्ट है 5% से ज़्यादा राइज हुआ है। जो पहला नाम है एसआर ग्रीन एनर्जी, इसका मेन कारण है लास्ट जो फ्राइडे था 4% से ज़्यादा राइज हुआ था इन अ डे, तो बाकी 4 दिन में मिला के 3% राइज हुआ था, एक दिन में 4% से ज़्यादा, तो 7.3% भी यही है top perform of the week इस हफ्ते का। और सुपरनोवा मोट ये भी आ, काफ़ी अच्छा परफॉर्मेंस किया, 2 दिन लगातार बहुत ही बेहतरीन परफॉर्मेंस किया था, इसने भी 5.7% राइज हुआ। और जैसे मैंने बता रहा था Omni small cap Supertrons, Omni small cap is one of the best small cases till date, तो आ, इसका हिस्टोरिक परफॉर्मेंस वगैरह बहुत ही बेहतरीन था, लेकिन रिसेंटली लास्ट 2-3 महीने में इस, इसका अंडर परफॉर्मेंस चल रहा था। एक सब्सक्राइबर मुझे बोले भी थे इसका कारण है कि मेनली defense स्टॉक्स लेके रखे थे तो, और defense का इतना नेगेटिव चल रहा था इसका, इसीलिए काफ, काफ़ी एफेक्ट किया है इसका। तो और यहाँ पर ये जो नया रीबैलेंसिंग हुआ है ओमनी का मैक्सिमम smallcases में, तो defense स्टॉक्स को निकाल के पी रेशियो वगैरह पे ध्यान दिया ये लोग। यहाँ पे देखिए पी रेशियो काफ़ी कम है 20, और इसका देखिए 149 सुपरनोवा का, और इसका है 44। तो इसके कारण omni small cap super trends जो निकाल दिए defense स्टॉक्स अभी अभी इसके लिए अच्छा परफॉर्मेंस दिख रहा है इसका। 5.1 परसेंट ये भी राइज हुआ है। ये देखिए, ये टोटल ट्रैकर है। तो अगर चाहते हैं आप कोई, मैं नया कोई smallcase ऐड करूँ इस ट्रैकर में तो आप मुझे लिख सकते हैं कमेंट सेक्शन में, मैं ज़रूर इंक्लूड कर दूंगा। तो यहाँ पर मैं नया इंक्लूड किया था इस हफ्ता ये वाला smallcase जो क्या है राइट मोमेंटम। तो आप लोग भी चाहते हैं और कोई smallcase ऐड करना, आप कमेंट सेक्शन में लिखिए और प्रेडिक्ट कीजिए कि लास्ट नेक्स्ट वीक का टॉप पोजीशन में कौन सा आएगा। यहाँ पर जैसे ही इस इस वाले हफ्ते में Essar Green Energy is the top position right now. तो आशा करता हूँ वीडियो पसंद आया होगा आप लोगों को। Thank you so much for watching, have a very good day.